कि हम बात कर रहे हैं आरसेस के हैं देश जी जो सीलिय संचालक है और बहुत बड़े समासे भी जो राश्ट के कई महत्पून कामों में लगे हुँ हैं इनका अउगदान भी रहा है हम जानते हैं कि जहां मंधन के बैंदर के तली सुरच्छा की बात हो रही है कल वहां सोला ऐसा है कि देश के अंदर जब कभी सत्ता में रहा और आज विपक्ष में दल है कॉंग्रेश वो उसके नेता अगर छुपकर पाकिस्तानी नेताओं से बारता करेंगे वो हिंसा वालों को देश भक्त कहेंगे राम हुए ही नहीं है इसका एफिडेविट देंगे और अगर वो जो अलगाववाद वाले हिंसक वाले हैं उनसे मिलते ही रहेंगे वोट की खाते तो देश में अराजक्ता फैलाने वाले अराश्ट्रिय और अमानविय तत्वों को इस सारे चीज़ों के लिए परोत्सान म मुझे ये लगता है कि ये मन्थन राश्ट्रिय सुरक्षा एक दिरिष्टी इसलिए महत्वपूर्ण था सीमाओं पर निरंतर पाकिस्तान चीन की शराडतें बढ़ना और भारत सरकार सैना ने उसका मूह तोड़ जवाब देने के प्रकरिया चल रही है तो इसके लिए जा राजक्ता ने और अस्थिरता पैदा करने के लिए कोशिशे शुरू कर दी हैं ऐसे समय के अंदर और घुसपैठ मुक्त आतंक मुक्त नकसल मुक्त हिंसा मुक्त या फिर इसी के साथ साथ दंगा मुक्त चा जाती हो चा मजव के हो भारत बने स्थिरता आए राजक्ता साइबर क्राइम का मुकाबला करने वाला भारत बने देश के अंदर दुनिया की विदेश नितियां बनती हैं वह भारत की मजबूती को स्विकार करें भारत हैं सो ब्लैक मेल नहीं कर सकें इन सब बातों को लेकर कश्मीर से कन्या कुमारी तक गोया गुजरात से लेकर और एगाले मनिपूर तक के सैंकडो एक्सपर्ट्स आये हैं और जो दो काम करेंगे सैना सरकार पुलिस एजेंसियों को फीड़ बैक देंगे अपनी नीतियां बनाने के लिए और जनता में जागरुकता लाकर अस्थिरता राजकता पैदा करने वाले तत्व कोई भी गेम खेलने में सफल ना हो और सारा समाज एक जूट होकर एक सुरक्षित भारत एक समर्थ भारत के लिए सरकार के साथ एजेंसियों के साथ खड़ा है ऐसा आने वाला भारत बने 2019 के चुनाव के समय में अस्थिरता और राजकता पैदा करने में ये तत्व सफल ना हो सकें इमीडियेटली ये भी है लॉंग टाइम ये है ऐसा भारत जिसको दुनिया ने विश्वगरू और सोने की चिडिया कहा जिसकी और नजर उठा कर देखना भी लोगों को हिम्मत न झेल ये शिए गोड़र ने विदीलके खवड़ूरू जा मैं आहाईमे एठाग रठा हो चिपड़ हो झाला है आहा दो